नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Ayurveda tips पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। पित्त की पथरी से हैं परेशान तो ऑपरेशन की जगह अपनाएं ये घरेलू उपाय, फायदे देख दंग रह जाएंगे आप। दोस्तों, इंसान के शरीर की संरचना बहुत ही जटिल है, इसके बारे में साधारण व्यक्ति जल्दी नहीं समझ सकता। इंसानी शरीर बीमारी की चपेट में बहुत जल्दी आ जाता है। इस वजह से व्यक्ति जीवन भर किसी न किसी शारीरिक समस्या से परेशान रहता है। कुछ ऐसे भी लोग हैं जो जीवन भर निरोग रहते हैं, वह अपने शरीर और स्वास्थ्य का बहुत अधिक देखभाल रखते हैं। यही वजह होती है कि वह बहुत कम बीमार पड़ते हैं। तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं पथरी के बारे में। पथरी दो तरह की होती है। शरीर में कई तरह की समस्याएं होती हैं, उनमें से एक है पथरी की समस्या। पथरी दो तरह की होती है, एक गुर्दे की पथरी और दूसरा पित्त की पथरी। जब व्यक्ति को गुर्दे में पथरी हो जाती है तो पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है। कई बार यह पेशाब के रास्ते बाहर भी निकल जाती है। लेकिन जब पित्त में पथरी हो जाती है तो पेट के दाएं हिस्से में असहनीय दर्द होता है। ज्यादातर लोग इसे सर्जरी की मदद से ही निकलवाते हैं। दोस्तों, जब किसी व्यक्ति को पित्त में पथरी हो जाती है तो डॉक्टर तुरंत पित्त का ऑपरेशन करके पथरी को निकाल देता है। यह काफी तकलीफदेह प्रक्रिया होती है। इससे भविष्य में व्यक्ति की पाचन शक्ति भी काफी कमजोर हो जाती है। हमारे देश में औषधियों का काफी पहले से इस्तेमाल किया जाता रहा है। पित्त की पथरी को ठीक करने के लिए ऐसे कुछ घरेलू उपाय हैं जिसे अपनाने के बाद बिना ऑपरेशन के पथरी की समस्या से निजात पाया जा सकता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं पथरी से निजात पाने के लिए घरेलू उपाय। सबसे पहले सेब का जूस और सिरका। सेब में फोलिक एसिड मौजूद होता है जो पथरी को गलाने में काफी सहायक होता है। हर रोज सेब इसके जूस का सेवन करने से पथरी की समस्या से निजात पाया जा सकता है। इसके अलावा आप एक गिलास सेब के जूस में एक चम्मच सिरका मिलाकर दिन में दो बार सेवन करें, आपको जल्द ही आपकी पथरी की समस्या से राहत मिल जाएगी। नाशपाती का जूस। नाशपाती के जूस में पैक्टिन तत्व पाया जाता है जो लीवर में कोलेस्ट्रॉल को बनने और जमने से रोकता है। कोलेस्ट्रॉल ही पथरी का मुख्य कारक है। पथरी की समस्या से निजात पाने के लिए एक गिलास गर्म पानी में एक गिलास नाशपाती का जूस मिलाएं। इसके बाद दो चम्मच शहद मिलाकर इस जूस का दिन में तीन बार सेवन करें। चुकंदर और खीरा।
एक चुकंदर, एक खीरा और चार गाजर लेकर उसका जूस बना लें। इस जूस का सेवन दिन में दो बार करें। इसमें मौजूद विटामिन सी और कोलोन तत्व ब्लैडर में जमा हुए विषैले पदार्थ को बाहर निकालता है। इससे पथरी भी बाहर निकल जाती है। पुदीना, पुदीने में तारपीन तत्व मौजूद रहता है जो पथरी को गलाने में मदद करता है। एक गिलास पानी गर्म करें और उसमें कुछ ताजी पुदीना की पत्तियां डालें। अच्छे से उबलने के बाद पानी को ठंडा करके उसमें शहद मिलाएं और दिन में दो बार इसका सेवन करें। सेंधा नमक, एक गिलास पानी गर्म करें और उसमें एक चम्मच सेंधा नमक मिलाकर पिएं। इससे पथरी बहुत जल्दी गल जाती है। इस तरह आप इसे दिन में दो बार पिएं, बहुत जल्दी आपको पथरी से छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, आप भी इन उपायों का प्रयोग करके अपनी पथरी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।